हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप? इस वीडियो में मैं बात करूंगा आपसे THU versus REN Dream11 stats plus info, यानी कि आपसे बात करूंगा सिडनी थंडर और मेलबर्न रेनेगेड्स के मैच की, जो बिग बैश लीग का बेहद इंपॉर्टेंट मैच आपको खेला जाता आज दिखने वाला है। सबसे पहले दोस्तों आपको बता दूं, अगर आप हमारे टेलीग्राम चैनल में नहीं जुड़े हो, दो लाख पंद्रह हज़ार लोग जुड़ चुके हैं, आपको भी ज़रूर सदस्य बन जाना चाहिए। यहाँ पे मैं आपको फाइनल जो है अपडेट्स देता हूँ, साथ में कभी कोई लाइनअप में चेंज हो जाता है, कभी कोई गेम चेंजर प्लेयर की न्यूज़ निकल के आती है, वो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट बन जाती है। सो आप ज़रूर हमारे टेलीग्राम चैनल में जुड़ सकते हैं। तो वेन्यू रहेगा मानुका ओवल, कैनबेरा में मैच खेला जाएगा। नाम सुना हुआ होगा क्योंकि कैनबेरा ऑस्ट्रेलिया की कैपिटल है। मानुका ओवल में रिसेंटली काफ़ी मैचेस हुए भी हैं, लेकिन बिग बैश में एक ही मैच आपको इस साल खेला जाता दिखा। वो मैच था सबसे पहला मैच इस सीजन का। फास्ट बॉलर्स को जब बहुत हेल्प हुई थी। वैसे यहाँ पे कैनबेरा में ठीक ठाक रन बन जाते हैं, लेकिन लास्ट जो मैच हुआ, जो मैच नंबर वन था इसी सीजन का बिग बैश का, बहुत हेल्प थी। गुरिंदर संधू ने दो विकेट लिए थे। यहाँ पे हर फास्ट बॉलर ने ऑलमोस्ट देखोगे विकेट निकाला था। ब्रेंडन डोगेट को भी विकेट मिला था। इसके अलावा भी डैनियल सैम्स को विकेट, फजलहक फरूकी ये मैच खेले थे उनको विकेट, और नेथन कुल्टर-नाइल को तीन विकेट, ट्रेंट बोल्ट को दो wicket. So fast bowlers actually did pretty well. सत्रह में से बारह विकेटें फास्ट को गई थी, लेकिन थंडर्स ने एकदम लास्ट में यहाँ पे चेज मार लिया था स्कोर। सो दोस्तों यहाँ पे ये कहानी थी जो इस साल मैच हुआ, लेकिन उससे पहले ऑस्ट्रेलिया इंग्लैंड का बारह अक्टूबर दो हज़ार बाईस को मैच हुआ था, तेरह में से ग्यारह वहाँ भी फास्ट को विकेट गई थी। Then Sri Lanka Australia का वहाँ दस में से चार फास्ट छह स्पिन को विकेट गई थी। ऑब्वियसली when Sri Lanka कम सब कॉन्टिनेंट के प्लेयर्स जैसे हसरंगा तीक्षणा अच्छा करे थे, लेकिन then यहाँ पे पंद्रह में से अगेन तेरह विकेटें फास्ट को, कुल मिला के अड़तीस में से जो ये तीन मैच है दस विकेटें स्पिन को गई थी और अट्ठाईस फास्ट को गई थी। और यही हमें बिग बैश के जो पहले मैच में देखने को मिला फास्ट बॉलर्स को हेल्प। ऐसा नहीं है स्पिन गेम में नहीं आया, but fast bowlers did the job pretty well. अब बिग बैश में आप थंडर और रेनेगेड्स के मैच देख रहे हो, वो सोलह मैचेस खेल चुके हैं आपस में। रेनेगेड्स ने दस बार बाजी मारी है और इस साल जो मैच हुआ था उसमें भी रेनेगेड्स ने ही बाजी मारी थी। सो रेनेगेड्स का पास्ट में एक बहुत बड़ा आप कह सकते हो अपर एंड रहा है थंडर के ऊपर, लेकिन तब थंडर के पास बहुत ज़्यादा थंडर करने वाले वार्नर नहीं थे। और अब वार्नर क्यों ज़्यादा रन करना चाहेंगे आज के मैच में, वो मैं आपसे बाद में डिस्कस करने वाला हूं और बताने वाला हूं। लेकिन हेड टू हेड में कौन स्कोर किए हैं, एरन फिंच तेरह मैच में चार सौ तिरासी रन, चार अर्धशतक हैं। लेकिन उनको भाई बैक ऑफ द हैंड से जानते हैं वार्नर, क्योंकि वार्नर और एरन फिंच ने बहुत इकट्ठी पार्टनरशिप करी है, तो दोनों आपस में एक दूसरे की स्ट्रेंथ और वीकनेस अच्छे से जानते हैं। उन्होंने एक दूसरे को सबसे ज़्यादा आउट होते देखा है, क्योंकि और नॉन स्ट्राइक पर दूसरा प्लेयर रहता है बहुत बार, ठीक है। बाकी शॉन मार्श अवेलेबल नहीं है, सैम्स ने नौ मैच में एक सौ सैंतीस, हार्पर नौ मैच एक सौ तैंतीस। अब यहाँ मार्कस हैरिस अगर खेल जाए तो आपको पता रहना चाहिए, वैसे तीन मैच में एक सौ पाँच ही रन है। विकेट्स में Gurinder Sandhu not available, Kane Richardson आठ में चौदह विकेट, सैम्स नौ में तेरह, Tanveer Sangha is not available, Nathan McAndrew छह में सात विकेट। पिछला जो हेड टू हेड रहा था उसमें एरन फिंच की बदौलत रेनेगेड्स ने मैच जीत लिया था, चार विकेटों से मैच जीता था। एरन फिंच सत्तर नाबाद करके गए थे। वहीं ओले डेविस ने तैंतीस नाबाद किए थे। रसौ अवेलेबल नहीं है, निक मेडिनसन अवेलेबल नहीं है, ना ही गुरिंदर संधू अवेलेबल है। इसी मैच में टॉम रॉजर्स ने दो विकेट और सैम्स ने तीन विकेट निकाले थे। तो ये चार खिलाड़ियों ने लास्ट मैच में हेड टू हेड में परफॉर्मेंस किया हुआ है। अब बात करें रेनेगेट्स की टीम की तो कोई भी स्क्वाड में चेंज नहीं है, वही स्क्वाड है जो लास्ट मैच में था, ठीक। लेकिन इसमें आपको क्या लाइनअप देखने को मिल रही है? रेगुलरली आपको ऐसी कुछ लाइनअप देखने को मिल रही है। स्कोरिंग अगर देखोगे तो गप्टिल की यार दो मैच में स्कोरिंग आई है ठीक ठाक, उसके अलावा नहीं आई है। सैम हार्पर पिछले तीन मैच में पता नहीं क्या खाया इन्होंने। दो हज़ार तेरह माफ़ करना 2023 इनका तो भैया अलग ही चला है, क्योंकि भाई 2022 में इनके स्कोरिंग नहीं आ रही थी, ठीक है। 2023 में इन्होंने किसी को छोड़ा नहीं है। तो भैया इन्होंने क्या किया मुझे भी बता दें, मेरे को भी 2023 ऐसा करना है। सैम हार्पर का किसी के पास नंबर हुआ तो प्लीज़ कमेंट करके बता देना। बाकी एरन फिंच है यार, इनका 2023 उल्टा स्टार्ट हुआ है, जैसे सैम हार्पर अच्छा किए हैं, ये खराब किए हैं। जॉनो वेल्स ने ठीक ठाक परफॉर्मेंस दिया, क्रिचली ने अच्छा किया बल्ले से, गेंदबाजी में भी लेग स्पिन से सपोर्ट कर सकते हैं। बाकी सदरलैंड अच्छी बॉलिंग भी कर रहे हैं, बल्लेबाजी भी। रुआंता कलप होता है, काफ़ी अच्छे स्पिन बॉलर है, काफ़ी आप कह सकते हो कि जो ज़्यादा लोग हैं इनको देखे नहीं होंगे और काफ़ी ज़्यादा बल्लेबाज भी इनके लिए, इनको जो है पहली बार ही खेलने वाले हैं। टॉम रॉजर्स नॉर्मल आपको यहाँ बल्लेबाजी स्टैट्स दिखेगा, लेकिन गेंदबाजी बहुत अच्छी करते हैं। रिचर्डसन बहुत अच्छी गेंदबाज है, Fawad Ahmed is a leg spin option, लेकिन शायद इस ग्राउंड पे ये टीम एक पेस बॉलर को बढ़ाना चाहे, क्योंकि ऑलरेडी क्रिचली और कैलपोथा तो है ही, सो फवाद की जगह maybe they might add another fast bowler, ठीक है। बाकी यहाँ पे दोस्तों अगर मैं आ जाऊँ टॉम रॉजर्स के ऊपर तो भैया लाजवाब गेंदबाजी इन्होंने करी है through out the Big Bash, उन्नीस विकेट निकाली है, तभी हम फर्स्ट मैच से इनको हर मैच में पिक कर रहे थे, ठीक है। केन रिचर्डसन ग्यारह विकेट, चार ओवर ये भी करते हैं। मुजीब अब अवेलेबल नहीं है, अकील अब अवेलेबल नहीं है, दोनों I L T twenty खेल रहे हैं, ठीक है, जो कि यूएई की लीग है। बाय the way उसका भी वीडियो आपको मिल जाएगा। Will Sutherland उनतीस ओवर किए हैं, लेकिन विकेट सात ही मिले हैं, ऐसा नहीं है विकेट ले नहीं सकते, चार ओवर कर रहे हैं। लास्ट मैच में तो ट्वेंटी भी मिल गया। रुआंता कैलापोथा दो मैच खेले हैं, पूरे ओवर किए हैं इन्होंने, ठीक है। फवाद एक मैच, एक मिडन, एक विकेट, ठीक है। मैट क्रिचली ने एक ही ओवर डाला है दो मैच में मिलाकर। अब आपको दिख रहा है मेलबर्न रेनेगेड्स के फुल स्टैट्स प्लस इन्फो, हर एक प्लेयर का रिकॉर्ड आपको यहाँ दोस्तों देखने को मिल रहा है। ईच प्लेयर रिकॉर्ड, मार्क लो आपको किसी का रिकॉर्ड रीड करना है, आप कैसे रीड करोगे? सो लेट्स एज्यूम आप जोनाथन वेल्स का रीड करना चाह रहे हो। जॉनो वेल्स ने 123 मैच, 114 इनिंग, सत्ताईस सौ चौहत्तर रन, चौंतीस के एवरेज, सोलह शतक मारे हैं। ये record just before BBL start है, उसके बाद तो आपको जो ग्यारह मैचेस इनके हुए हैं, मैंने यहाँ पे स्कोरिंग दिखाई है कि क्या किया बाकी के मैचेस में इन प्लेयर्स ने। पिछले साल जोनाथन वेल्स इनके हीरो थे, लेकिन इस साल मेलबर्न रेनेगेड्स ने सक्सेसफुली उनको वेस्ट किया है काफ़ी ज़्यादा नीचे खिलाकर, ठीक है। बाकी यहाँ पे टॉम रॉजर्स इस साल भी उनके टॉप विकेट टेकर हैं along with Richardson, last year भी यही कहानी थी। अब मैं दोस्तों आपको बता देता हूँ दूसरी टीम सिडनी थंडर के बारे में। सिडनी थंडर की टीम में आपको दोस्तों थंडर के लिए गिल्क्स ने यार ठीक ठाक खेला था, लेकिन मिडल के बाद इनका भी थोड़ा सा फॉर्म बिगड़ा है। इनकी स्टार्ट बिगड़ी, इनका मिडल अच्छा गया, इनकी रिसेंट फॉर्म बिगड़ी है। डेविड वार्नर यार बहुत इंपॉर्टेंट खिलाड़ी है भैया, इनके एलेक्स रॉस ने क्या बोला कि वार्नर इस मैच में शतक करेंगे, ऐसा बोला, मैं आपको नीचे अभी बताऊंगा, थोड़ा सा ऐसा बोला, लेकिन एग्जैक्टली क्या मैं नीचे आपको बताऊंगा। सैम वाइटमैन 42, 2 और 5, ओले डेविस इनके बेस्ट बल्लेबाज रहे हैं अनडाउटफुली इस साल। बाकी एलेक्स रॉस कंट्रीब्यूट करते हैं, बेन कटिंग है, डैनियल सैम्स है जो कि बिल्कुल बल्ले से नहीं चले, एक छत्तीस के अलावा उनका जो हम जानते हैं एक्यूमेन क्या है बिल्कुल नहीं दिखा। क्रिस ग्रीन थोड़ा सपोर्ट करते हैं, मैकेंड्री, उस्मान कादिर, ब्रेंडन डोगेट, जिनको मैंने यहाँ पे आपको दिखाया है कि खेलने के फुल चांस है। डोगेट भी यहाँ पे अच्छी विकेट निकाल सकते हैं, लास्ट टाइम भी विकेट निकाला था, तो डिफरेंशियल काइंड ऑफ बन सकते हैं। बॉलिंग में डैनियल सैम्स पास विकेट्स हैं, पंद्रह विकेट निकाले हैं, चार ओवर निका पूरे डालते हैं अपने। मैकेंड्री पास चार ओवर है, ब्रेंडन डोगेट तीन ओवर करे थे लेकिन चार ओवर करेंगे इस मैच में मोस्ट लाइकली। क्रिस ग्रीन चार ओवर, उस्मान कादिर ने लास्ट मैच में एक ओवर डाला और एक ओवर बेन कटिंग ने। इस ग्राउंड पे पेसर्स चलते हैं तो पेसर्स को थोड़ा सा आप अपने ध्यान में ज़रूर रखें। बाकी उस्मान कादिर इनके लिए लेग स्पिन कर रहे हैं रेगुलरली। अब देखोगे इनके डेथ बॉलर कौन है, तो नॉर्मली इनके डेथ बॉलर नेथन मैकेंड्रू रहते हैं, बट ब्रेंडन डोगेट को भी कुछ मैचेस में लास्ट में ओवर मिला है। सिडनी थंडर की एक बार फुल स्टैट्स प्लस इन्फो देख लो, जिस भी प्लेयर का रिकॉर्ड आपको देखना है देख सकते हो। निकी तारा स्क्वाड में है लेकिन इनको मौका नहीं मिल रहा। सिमिलरली रॉस पॉसन भी स्क्वाड में है लेकिन इनको मौका नहीं मिल रहा है। ठीक है, ये लास्ट ईयर के स्टैट्स पे एक बार लुक डाल सकते हो। मैं आपको मैचअप्स पे लेके चलता हूँ। मैट गिल्स आउट हो रखे हैं दोस्तों फवाद अहमद के आगे। एक जो अच्छी बात है गिल्स के लिए, वो किसी पेसर के आगे ज़्यादा आउट नहीं हुए रेनेगेट्स के, लेकिन अब खेले भी बहुत कम है, ये भी आप कह सकते हो। वार्नर भैया का नॉर्मल मैचअप है, रिचर्डसन की पिटाई करी है इन्होंने। सैम वाइटमैन रॉजर्स के <laughs> अरे रन्स करे हैं भाई, जेनुअन वाली पिटाई नहीं करी। केन रिचर्डसन ने दो बार सैम वाइटमैन को आउट किया, डेविड मूडी ने एक बार और टॉम रॉजर्स ने एक बार। ओलिवर डेविस केन रिचर्डसन पे एक बार, फवाद अहमद पे एक बार और विल सदरलैंड पे आउट हुए हैं। ठीक है, एलेक्स रॉस लास्ट मैच में केन रिचर्डसन का शिकार बने थे। इसके अलावा फवाद अहमद और डेविड मूडी के आगे आउट हुए हैं। डैनियल सैम्स भैया केन रिचर्डसन के आगे आउट हुए हैं, जैक प्रेस्टविच के आगे आउट हुए हैं, बेन कटिंग भी केन रिचर्डसन के आगे, लेकिन फवाद के आगे तीन बार। सदरलैंड को रन करके आउट हुए थे, लेकिन फवाद का बड़ा मैच है बेन कटिंग के आगे। सो बेसिकली फवाद का नाम आपको दिखा यहाँ पर, बाकियों का जो मेनली नाम दिख रहा है केन रिचर्डसन का आपको नाम दिख रहा है। ठीक है, केन रिचर्डसन वैसे ही bbl में बहुत खेले, इंपॉर्टेंट रहेंगे। रेनेगेट्स के जो बल्लेबाज है उनकी बात अगर मैं करूँ, मार्टिन गप्टिल सैम्स का दो बार शिकार हुए हैं, क्रिस ग्रीन का एक बार। जेक फ्रेजर मैकगर्क पिछले मैच एक गेंद खेली थी सैम्स की, उसी पे आउट हो गए थे। सैम हार्पर भी सैम यहाँ पे सैम्स पे आउट हुए हैं, क्रिस ग्रीन पे आउट हुए हैं और बेन कटिंग पे। तो सैम ने सैम को तंग किया बेसिकली, सैम्स ने <laughs> डैनियल सैम्स ने सैम हार्पर को। अब एरन फिंच की बात करूँ, ये मैकेंड्रियो पे आउट हो रखे हैं, बेन कटिंग पे आउट हो रखे हैं। जोनाथन वेल्स लास्ट मैच में अगेन डैनियल सैम्स का शिकार थे, क्रिस ग्रीन पे एक बार, कटिंग पे दो बार और डोगेट पे एक बार। विल सदरलैंड एक बार मैकेंड्री और सैम्स पे आउट है। बेसिकली सैम्स यहाँ पे सबको तंग करके हटे हैं। अब क्या बोला यहाँ पे मिस्टर एलेक्स रॉस ने, जो सिडनी थंडर के वाइस कैप्टन है करंटली, उन्होंने बोला we saw Steve Smith make a hundred, हमने देखा स्टीव स्मिथ ने सौ किया। शायद इससे थोड़ी जलन हुई होगी वार्नर को, उनको लगता है जितना वो वार्नर को जानते हैं, और अब वार्नर भी शतक करने के लिए आ रहे हैं कल, ऐसा उन्होंने बोला कि वो भी रन करना चाहते हैं और होपफुली वो शतक करें।
अब वो शतक मारते हैं या नहीं मारते, क्योंकि ये विकेट पे भैया रन करने उतने आसान नहीं है, स्टार्ट में स्विंग है, बट वार्नर के पास एक्स्ट्रा एडेड मोटिवेशन है। सो आपकी ग्रैंड लीग में ये तो आपको पता ही है, वार्नर अगर चलते हैं तो क्या कर सकते हैं, एक आधी टीम में जरूर ट्राई करेंगे उनको अपना डिफरेंशियल कैप्टन, क्योंकि स्मॉल लीग में उनको कैप्टन करना रिस्की रहेगा। मैं सैम्स के साथ जाने वाला हूँ। मैंने दोस्तों यहाँ पे Exchange22 पे अपनी जो बाइक पिक करी है, इसमें मैंने चार शेयर उठाए हैं केन रिचर्डसन के। अगर आपको Exchange22 के बारे में नहीं पता, बहुत अच्छी एप्लीकेशन है, आप इसको ज़रूर डाउनलोड करें। अगर आपको लगता है कोई प्लेयर अच्छा करेगा उसका शेयर आप बाय करो, अगर आपको लगता है कोई प्लेयर ख़राब करेगा उसका शेयर आप सेल कर सकते हो। कोड रहेगा आपके लिए फोरकास्ट, फिफ्टी रुपीज़ आपको डाउनलोड करते ही मिल जाएंगे, लेकिन वो रहेगा बोनस। अगर आप अपनी के वाई सी कंप्लीट कर लेते हो इस एप्लीकेशन पे, पचास रुपये आपको और मिल जाएंगे। ये फुल्ली यूजेबल अमाउंट है, इसको आप बेझिझक यूज़ कर सकते हो, ये बोनस नहीं, फुल आपका फिफ्टी रुपीज़ रहेगा। अपनी टीम करने आएंगे तो विकेट कीपिंग सेक्शन पे आपको मुस्कुराते हुए सैम हार्पर मिलेंगे, जिनका दो हज़ार तेईस बहुत बढ़िया चल रहा है। मैट गिल्क्स भी आपको मिलेंगे, ये भी ओपनिंग पे हैं। हालांकि मैट गिल्क्स ओपनिंग और विकेट कीपिंग हैं और Sam Harper one down plus wicket keeper हैं। फॉर्म वाइज सैम हार्पर आपके लिए बेहतर हैं और इन्होंने काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस दिया रिसेंट टाइम्स में। सैम वाइटमैन वन डाउन पे आएंगे, लेकिन मैं इनको प्रेफर नहीं करने वाला अपनी टीम में। पीटर हैंड्सकॉम और बैक्स्टर होल्ट में, बैक्स्टर होल्ट स्क्वाड में ज़रूर है बट खेलने के चांसेस कम है। सो सैम हार्पर और मैट गिल्क्स, आप दोनों का यहाँ पे चुनाव करना चाहो कर सकते हो। मैंने आपसे पहले ही बोला है कि यहाँ पे स्विंग रहता है, जब स्विंग रहता है तो कीपर का भी काम होता है कैचेस पकड़ना, क्योंकि एज लगने के चांस होते हैं। सो वहाँ पर भी ये दोनों आपको पॉइंट दे सकते हैं। हालांकि यहाँ पे प्यारे सैम हार्पर जो दो हज़ार तेईस में बहुत खुश है, उनको मैंने चूज़ कर लिया है। मैं बल्लेबाजी पे आ जाता हूँ। बल्लेबाजी में मुस्कुराते हुए ओलिवर डेविस आपका वेट कर रहे हैं, जिनका सिलेक्शन काफ़ी हाई हो गया है। जब पहला मैच था इस बिग बैश का, इनका सिलेक्शन ही नहीं था क्योंकि इनको कोई ले नहीं रहा था, लेकिन ये प्लेयर बहुत बढ़िया खेले हैं। थ्रू आउट द सीजन इन्होंने आके मिडिल ऑर्डर में अच्छे रन किए हैं। काफ़ी ज़्यादा आप कह सकते हो कि इन्होंने अपनी इनिंग्स में टेम्परामेंट दिखाया है, तेज़ी से भी खेल सकते हैं और काफ़ी ज़्यादा अगर ज़रूरत पड़े बाउंड्रीज लगाना जानते हैं। एरन फिंच लास्ट टाइम सत्तर नबाद इसी टीम के आगे, थंडर के आगे। तो थंडर को पता है कि भैया अगर मैच जीतना है फिंच के लिए हमें प्लान बनाना पड़ेगा, फिंच को आउट करना पड़ेगा। लेकिन भैया फिंच ने सत्तर नबाद तो किया, लेकिन सामने इस बार वार्नर है। वार्नर ने इनको जितना देखा है उतना किसी ने भी नहीं, सामने से देखा है, best seat in the house, क्योंकि दोनों ने ओपनिंग करी है इकट्ठे। तो वार्नर को आउट करने के प्लान ज़रूर यहाँ पे देंगे फिंच, और फिंच को आउट करने के प्लान देंगे वार्नर। पहला जो चॉइस है मेरा बल्लेबाजी सेक्शन में definitely mister David Warner. Despite उनका सिलेक्शन कम है, हम सबको पता है वो कितने काबिल खिलाड़ी हैं, और स्टीव स्मिथ की जैसी नॉक आई है, इन पे भी कुछ होगा भैया कि मुझे भी, मैं भी बड़ा प्लेयर हूँ, मैं भी इंटरनेशनल खेलता हूँ, मुझे भी आगे काम करना है यहाँ पे। बाकी नीचे मार्टिन गप्टिल है, न्यूजीलैंड के खिलाड़ी, इनकंसिस्टेंट हैं, बड़े पावर हिटर हैं, ये तेज़ खेलना बहुत पसंद करते हैं। स्विंग इन्होंने लाइफ टाइम खेली है, तो एक प्लेयर जो कह सकते हो कि स्विंग कंडीशंस में ठीक खेल सकता है, गप्टिल है। ऑफकोर्स सामने स्विंग होगी स्टार्ट के ओवर्स में, ऑफकोर्स सामने अच्छे बॉलर्स हैं, डैनियल सैम्स हो सकते हैं, नेथन मैकेंड्रू, ब्रेंडन डोगेट। बट कहानी पता है क्या है? कहानी है मार्टिन गप्टिल न्यूजीलैंड के रहने वाले हैं, जहाँ हमेशा से स्विंग यहाँ हुई है। तो गप्टिल एक वो प्लेयर है जो कि शायद स्विंग को जानते होंगे, काउंटर कैसे कर सकते हैं, अटैकिंग वे में खेल सकते हैं या फिर टिक कर भी खेल सकते हैं, ठीक है।
एलेक्स रॉस है, ये आपको थ्री डाउन पे दिखते हैं। एलेक्स हेल्स अभी I L T twenty में खेल रहे हैं, बढ़िया। जेक फ्रेजर मैकगर्क जरूर हैं, हालांकि इनका डैनियल सैम्स के आगे मैचअप खराब है। लास्ट टाइम ठीक ठाक चौबीस रन मारे थे इन्होंने थंडर के आगे। Shaun Marsh, Mackenzie Harvey, Marcus Harris, ये सब खेल नहीं रहे और खेलेंगे भी तो मैं उतना ध्यान देने नहीं वाला। Maybe someone like Marcus Harris, but अभी जो टीम चल रही है उसके हिसाब से मैंने वार्नर को, गप्टिल को, और यहाँ पर मैं इन तीनों में बहुत कंफ्यूज हूँ। देखो फॉर्म वाइज ओलिवर डेविस अच्छे है, लेकिन मुझे जोनाथन वेल्स ना पसंद बहुत है। ये बंदा ना बहुत कंसिस्टेंट है, वेरी कंसिस्टेंट प्लेयर, हर मैच में आके रन करता है, बस इनको रेनेगेट्स अच्छे से यूजेज नहीं दे रही। टू डाउन पे अगर इनको खिलाए मेरे हिसाब से बेस्ट है, बट अब रेनेगेट्स की मर्जी, वो जो चाहते हैं। मेरे हिसाब से तो इनको फिंच को ओपनिंग करवा देनी चाहिए और जोनाथन वेल्स को two down rather than someone like Jake Fraser McGurk. बाकी अब रेनेगेट्स की मर्जी, ठीक है। तो कल बाई चांस अगर ऐसा चेंज होता है कि फिंच टॉप पे आए, वेल्स नीचे जाएं, तो उस केस में भैया ये दोनों हमारे स्टार प्लेयर बन जाएंगे और लेने इंपॉर्टेंट हो जाएंगे। अभी मैं ओलिवर डेविस, डेविड वार्नर और गप्टिल को लेकर चला हूँ। मैं दोस्तों ऑलराउंडर कैटेगरी पे आता हूँ, जहाँ पे स्विंग वाले बॉलर तो मैं लूंगा ही। तो डैनियल सैम यहाँ पे और विल सदरलैंड दोनों फास्ट बॉलिंग करते हैं, दोनों बल्लेबाजी करना जानते हैं। सैम ज़्यादा इस्टेब्लिश्ड है और ज़्यादा पॉइंट की पोटेंशियल भी है, बट दोनों ने इस सीज़न अच्छा किया है, ठीक है। सैम्स की बल्लेबाजी में थोड़ी सी इस साल दिक्कत आई है, लेकिन गेंदबाजी ठीक रही है। बेन कटिंग एक विकल्प है, मीडियम पेस करते हैं, लेकिन उतने इनको ओवर भी नहीं मिल रहे और बल्लेबाजी बहुत नीचे होने की वजह से मैं कटिंग का सिलेक्शन नहीं कर रहा। क्रिचली मैं अपनी गेम चेंजर कैटेगरी में रखना चाहूँगा, अच्छे स्पिन बॉलर है, लेकिन इनको दो मैच में केवल एक ओवर मिला है, सो मैं इनको स्मॉल लीग में इंक्लूड कर लूँ तो रिस्क हो जाएगा। बल्लेबाजी इन्होंने ठीक ठाक करी है। रुआंता कैलापोथा भी स्पिन बॉलर है, चार ओवर आपको देंगे, दोनों मैच में उन्होंने ओवर किए हैं, बट इस विकेट पे मैं पेसर पे थोड़ा ज़्यादा रिलाई करूंगा। मैं ये नहीं कह रहा कैलापोथा को विकेट नहीं मिल सकती, ये ऐसे बॉलर होते हैं, स्पिनर्स तो वैसे ही आपको पता है, लेंगे तो दो से तीन विकेट ही लेंगे सीधा। तो रुआंता कैलापोथा को आप ग्रैंड लीग के लिए रख सकते हो। जेसन सांगा इंजर्ड हैं और बाहर हैं। बॉलिंग में पेस बॉलर केन रिचर्डसन और टॉम रॉजर्स, रेनेगेट्स के ये दो खिलाड़ी मुझे चाहिए ही चाहिए। ये दो प्लेयर वो हैं जो रेनेगेट्स के लिए लास्ट ईयर भी टॉप विकेट टेकर थे, इस साल भी बेस्ट परफॉर्मेंस दे रहे हैं, तो मैं दोनों को लेके चलूंगा। रिचर्डसन आपको ज़्यादा डेथ में दिखेंगे, रॉजर्स आपको स्टार्ट में भी दिख जाएंगे थोड़ी स्विंग करते हुए। देन यहाँ पे थंडर के डेथ बॉलर नेथन मैकेंड्री को मैंने लिया, जो रेगुलरली आपको लास्ट के ओवर्स में दिखते हैं, तो तीनों जो फास्ट बॉलर है मेरे हिसाब से इंपॉर्टेंट है। देन यहाँ पे स्पिन में आपके पास क्रिस ग्रीन एक विकल्प है और Fawad Ahmed as leg spinner, Usman Qadir as leg spinner. ये तीनों जो बॉलर्स हैं बहुत बढ़िया हैं, लेकिन मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे क्रिस ग्रीन का क्या है कि he can bat a bit, जबकि फवाद अहमद प्रॉपर बॉलर है और उस्मान कादिर भी प्रॉपर बॉलर है, दोनों लेग स्पिन करते हैं। और रेनेगेड्स और थंडर के जो मैच है ये it can come to कौन सा लेग स्पिनर अच्छी परफॉर्मेंस दे दे। Having said that, pace bowlers की विकेट ब्रेंडन डोगेट तो चुपचाप मैंने ले लिया, पेस बॉलर्स अच्छा कर सकते हैं। नाउ यहाँ पे आप पास एक विकल्प आ जाता है, आप एक्स्ट्रा बल्लेबाज ऐड करना चाहते हो, आप मैट गिल्क्स को ऐड करना चाहते हो, या you want someone like Matt Critchley. एक प्लेयर कंप्लीटली आप अपनी मर्जी से ले सकते हो। मैं सेफ गया हूँ थोड़ा क्रिस ग्रीन को लेके, क्योंकि ये चार ओवर भी कर रहे हैं, अपनी कप्तानी में अपनी मर्जी से बॉलिंग करने आते हैं जिस स्टेज पे इनको लगता है, प्लस जरूरत पड़ने पे फाइव सिक्स डाउन पे आके थोड़े रन दे देते हैं आपको, six down to be precise, ठीक है। बाकी विकल्प में फास्ट बॉलर्स में देखो स्क्वाड में एक दो प्लेयर हैं, Even Ross Pawson is in the squad, even यहाँ पे आपको बूडी देखने को मिल रहा है, बट इन सब का अभी मैं ये नहीं कह सकता खेलेंगे कि नहीं, और खेलते भी है तो हमारे पास ऑलरेडी बेहतर विकल्प है, तो मैं उन्हीं पे फोकस करना चाहूँगा। मेरी टीम जो होगी उसमें आपको चेंज कहाँ देखने को मिल सकता है टेलीग्राम में, वहाँ पे आपको बल्लेबाजी में टॉस के अकॉर्डिंग चेंज देखने को मिल सकता है। प्लस अगर बाई चांस ऐसा हो गया फिंच ओपनिंग और जोनाथन वेल्स टू डाउन, जो कि एक्चुअली रेनेगेट्स को करना चाहिए, सो उस केस में वो दोनों में से एक को तो मैं पक्का लेने वाला हूँ, वो डिपेंडिंग ऑन सिचुएशन रहेगा। मोस्ट लाइकली मैं उस केस में जोनाथन वेल्स को तो ज़रूर रख लूँगा। देन यहाँ पे सीवीसी के जो विकल्प है जो मुझे अच्छे लगे, मैंने अपनी कप्तानी सैम्स को दी है। वाइस कैप्टनसी में दो लोगों में कंफ्यूज था, एक तो थे डेविड वार्नर, दूसरे थे केन रिचर्डसन। केन रिचर्डसन आपको डेथ पे बॉलिंग देते हैं, डेविड वार्नर आपको ओपनिंग देते हैं। डेविड वार्नर अगर स्टार्टिंग में दो से तीन ओवर संभल गए, बड़ा स्कोर आपको दे सकते हैं, बट मैंने अपनी वाइस कैप्टनसी केन रिचर्डसन को यहाँ पे दी है। तो मेरे कप्तान सैम्स, वाइस कैप्टनसी रिचर्डसन, ये फिलहाल मेरी फाइनल टीम है। लेकिन कोई भी चेंज होता है तो वो टेलीग्राम में आपको अपडेट मिल जाएगा। आप चाहो मैट गिल्क्स को ऐड कर सकते हो, या आपको लगता है पीयूष भाई आपने यहाँ कुछ गलत किया या हमें लग रहा है आज ये प्लेयर परफॉर्म करेगा, प्लीज़ अपने दिल की सुन के चेंज जरूर कर सकते हो। अगली वीडियो में आपको मिलूंगा, till then take care, enjoy. Telegram का लिंक वीडियो की डिस्क्रिप्शन में, सब्सक्राइब बटन प्रेस करके जल्दी से कर दो ऑल नोटिफिकेशन ऑन।